तो Application of Inductive Effect में सबसे पहले हम पढ़ेंगे Stability of Carbocation, कि Carbocation की स्टेबिलिटी को कैसे Inductive Effect वेरी करता है। देखिए उसके बारे में बात करता हूं। तो पहला एग्जांपल लेता हूं मैं, मान लीजिए एक दे रखा है सी एच थ्री प्लस, एक दे रखा है सी डी थ्री प्लस और एक दे रखा है सी टी थ्री प्लस। बात क्लियर है? That means carbon के ऊपर तीनों के अंदर क्या है, पॉजिटिव चार्ज लगा हुआ है। एक मेरे पास है C S three, C D three और सी टी थ्री। तो इसके अंदर हम कैसे निकालेंगे Carbocation की स्टेबिलिटी का ऑर्डर, बताइए। देखिए सबसे पहले Carbocation क्या होता है, अगर कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज प्रेजेंट है तो वहां पर हम उसको क्या बोल देंगे, Carbocation बोल देंगे। बात क्लियर है? तो देखिए जो आपको सबसे पहले सी एच थ्री दिखाई दे रहा है उसमें तीन एच लगे हुए हैं और वो तीनों एच क्या करेंगे, वो कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन को देंगे। कार्बन को क्यों देंगे अब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, ये बताइए, क्योंकि कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, उसके पास इलेक्ट्रॉन्स की कमी है, तो यहां पर कार्बन को हेल्प करने के लिए कोई दूसरा कार्बन नहीं है तो हाइड्रोजन है, तो कुछ अमाउंट में हाइड्रोजन देगा। अगर मैं सी डी थ्री की बात करूं तो यहाँ ड्यूटेरियम भी कुछ इलेक्ट्रॉन देंगे अपने, और अगर मैं सी टी थ्री की बात करता हूं तो वहां भी मेरे तीनों जो ट्राइटियम है वो भी कार्बन को कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देंगे। अब अगर आपको याद हो तो हमने प्लस आई के ऑर्डर में क्या पढ़ा था, प्लस आई के ऑर्डर में यह पढ़ा था कि टी का सबसे ज्यादा होता है, फिर डी का होता है, फिर एच का होता है। इसका मतलब जो ट्राइटियम है मेरा वो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा कार्बन को और कार्बन से पॉजिटिव चार्ज को कम कर देगा। बट अगर मैं सेकंड में बात करूं सी डी थ्री में तो वो थोड़ा कम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देगा, और अगर इसमें बात करूं मैं तो वहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एच और भी कम देगा। That means stability सबसे ज्यादा किसकी होगी, सी टी थ्री की सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी होगी, फिर सी डी थ्री आएगा और फिर सी एच थ्री आएगा। That means third सबसे ज्यादा स्टेबल, फिर सेकंड और फिर फर्स्ट आएगा मेरा। बात क्लियर है? इसी तरह मैं एक एग्जांपल और लेता हूं। एक और एग्जांपल में क्या देख पा रहे हैं आप, देखिए C S three C H two, second बार क्या हुआ, दो सी एच थ्री आ चुके हैं और एक सी एच पॉजिटिव, और थर्ड केस के अंदर क्या हुआ, तीन सी एच थ्री है और एक कार्बन पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। बात क्लियर है यहां तक? अब देखिए इसके अंदर हम कैसे निकालेंगे ऑर्डर, हम किसका, Stability of Carbocation का। तो देखिए यहां पर एक सी एच थ्री है जो प्लस आई इफेक्ट शो कर रहा है, बात क्लियर है। यहां पर दो सी एच थ्री है जो दोनों मेरे प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं, और यहां पर आप तीन सी एच थ्री देख पा रहे हैं जो तीनों प्लस आई इफेक्ट शो कर रहे हैं। प्लस आई इफेक्ट का मतलब इलेक्ट्रॉन डेंसिटी उस कार्बन को दे रहे हैं। बिल्कुल आप देख पा रहे हैं यहां पर तीन सी एच थ्री दे रहे हैं, यहां पर दो ही सी एच थ्री है, यहां पर एक सी एच थ्री प्रेजेंट है। That means कौन से केस में प्लस चार्ज कम होगा मेरा, that means plus charge खत्म जल्दी किस केस में हो जाएगा, जब ज्यादा इलेक्ट्रॉन उसको मिलेंगे तो प्लस चार्ज मेरा खत्म होता चला जाएगा। That means यहां पर भी मेरा थर्ड सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, फिर सेकंड स्टेबल होगा और सबसे कम स्टेबल मेरा फर्स्ट होगा। बात क्लियर है, क्योंकि वहां पर एक ही सी एच थ्री था। इसी तरह मैं एक एग्जाम्पल और लेता हूं। एक और एग्जाम्पल मैंने किसका लिया, देखिए वही C S three C H two positive, second C D three C H two positive, third में बात करूं तो C T three C H two positive. अब यहां पर क्या डिफरेंस है, डिफरेंस एक सी एच थ्री लगा हुआ है एक सी डी थ्री लगा हुआ है और एक सी टी थ्री लगा हुआ है। That means हमने जब ऑर्डर निकाला तो हमें पता था कि सी टी थ्री का प्लस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है, that means इसका प्लस आई इफेक्ट सबसे ज्यादा होगा, उसके बाद इसका प्लस आई इफेक्ट होगा और सबसे कम प्लस आई इफेक्ट किसका होगा, सी एच थ्री का होगा। बात क्लियर है? तो अगर मैं स्टेबिलिटी ऑर्डर की बात करूं तो स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा किसकी होगी, थर्ड की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होगी, फिर सेकंड की स्टेबिलिटी होगी और फिर फर्स्ट की स्टेबिलिटी होगी। अब इसका मतलब बच्चों एक बात का ध्यान रखना है, कुछ बच्चे इसको गलत इंटरप्रेट कर जाते हैं, क्या कि अगर मैंने बोला कि सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट कम है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमेशा सी एच थ्री का प्लस आई इफेक्ट कम ही होगा, नहीं, मैं उसको कंपेयर के सेंस में बोल रहा हूं कि सी टी थ्री का ज्यादा था इसलिए सी एच थ्री का कम था, सी डी थ्री का कम है इसीलिए सी टी थ्री का ज्यादा है। अब सी डी थ्री का ज्यादा भी तो हुआ है, कब, अगर मैंने उसको सी एच थ्री से कंपेयर किया है तो। तो सी डी थ्री को एग्जांपल मानते हुए अब ये देख लीजिए कि एक बार उसका कम है, क्यों, क्योंकि इसका ज्यादा है, और एक बार उसका ज्यादा है क्योंकि इसका कम है। इसलिए हम जब भी मैं बोल रहा हूं सी एच थ्री का प्लस आई कम होगा, कम होगा, इसका मतलब ये नहीं है कि वो हमेशा ही कम होगा, उसको हम कंपेयर करते हैं तब देखते हैं कि वो ज्यादा आएगा या कम आएगा। बात क्लियर है? तो ये बात थी हमारी स्टेबिलिटी ऑफ Carbocation की। किसकी? Carbocation की। अब मैं बात करता हूं स्टेबिलिटी ऑफ Carbanion की। किसकी? Carbanion की बात करता हूं। Carbanion क्या होता है? अगर कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट हो, अगर कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज प्रेजेंट हो उसे हम Carbanion बोल सकते हैं। बात क्लियर है? अब बताइए, देखिए इसके अंदर कैसे निकालेंगे हम। मान लीजिए सी एच थ्री नेगेटिव यहां पर है, सी डी थ्री नेगेटिव यहां पर है और सी टी थ्री नेगेटिव यहां पर है। अब देखिए अगर प्लस आई की बात होती तो टी हो गया, डी हो गया, एच हो गया, वो क्या शो करते हैं, प्लस आई इफेक्ट ही शो करेंगे। तो देखिए सी टी थ्री के केस में मैं बात करता हूं तो कार्बन के ऊपर नेगेटिव चार्ज है और टी जो मेरे लगे हुए हैं तीन, वो भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और दे रहे हैं, तो वो नेगेटिव चार्ज को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं। और नेगेटिव चार्ज अगर बढ़ाएंगे तो क्या स्टेबिलिटी बढ़ेगी? नहीं, स्टेबिलिटी और कम हो जाएगी। तो इस बार हमको कैसे ग्रुप चाहिए जो उस नेगेटिव चार्ज को खींच सकते हो, that means electron density को अपनी तरफ खींच सकते हो, वो नेगेटिव चार्ज को कम कर देंगे कार्बन के ऊपर से। तो यहां पर तो आपने देखा कि तीनों ग्रुप ऐसे लगे हुए हैं जो प्लस नेगेटिव चार्ज को और बढ़ाएंगे, that means इस बार ऑर्डर उल्टा हो जाएगा। सी एच में जो एच है वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम देता है तो वो नेगेटिव चार्ज भी कम ही बढ़ाएगा। डी मेरा थोड़ा ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देता है तो नेगेटिव चार्ज वो ज्यादा बढ़ाएगा। और अगर टी की बात करूं तो वो मेरे और ज्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कार्बन के ऊपर बढ़ाएगा। तो स्टेबिलिटी का ऑर्डर अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले मेरा कौन सा आएगा, फर्स्ट, फिर सेकंड, फिर third. That means C S three सबसे पहले, फिर सी डी थ्री, फिर सी टी थ्री। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें नेगेटिव चार्ज को स्टेबलाइज करना है, और स्टेबलाइज कब होगा, जब नेगेटिव चार्ज कम बढ़ेगा।
तो H ने कम बढ़ाया था, फिर D ने थोड़ा ज्यादा बढ़ाया था और T ने और ज्यादा बढ़ाया था, इसलिए ऑर्डर क्या आया, फर्स्ट सबसे ज्यादा, फिर सेकंड, फिर थर्ड। बात समझ में आई इस एग्जांपल की। इसी तरह दूसरा एग्जांपल लेता हूं, सेम ऊपर वाले एग्जांपल ही ले रहे हैं, प्लस प्लस की जगह माइनस कर दिया है हमने। देखिए सेकंड में क्या है, C S three C H two minus, उसके बाद दो सी एच थ्री लगे हुए हैं सी एच माइनस और तीन सी एच थ्री लगे हुए हैं सी माइनस प्रेजेंट सेंटर में। इसमें क्या होगा बताइए। देखिए अगर एक ही सी एच थ्री लगा हुआ है तो सी एच थ्री तो प्लस आई इफेक्ट लगाता है, तो वो कुछ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और बढ़ाएगा। अगर दो सी एच थ्री लगे हुए हैं तो वो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और ज्यादा बढ़ाएगा, जबकि नेगेटिव चार्ज तो पहले से ही है। और अगर थर्ड में बात करूं तो तीन सी एच थ्री लगे हुए हैं, वो नेगेटिव चार्ज को और ज्यादा बढ़ाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हो गया कि वहां पर तो नेगेटिव चार्ज सबसे कम अनस्टेबल होगा और सबसे ज्यादा स्टेबल कहां होगा, फर्स्ट में। स्टेबल तो नहीं होगा बट इनके कंपेयर में सबसे ज्यादा स्टेबल यही होगा। क्यों? क्योंकि वो कम नेगेटिव चार्ज बढ़ा रहा है। तो ऑर्डर क्या आएगा, फर्स्ट का सबसे ज्यादा, सेकंड का सबसे उसके बाद, और फिर थर्ड का सबसे कम हो जाएगा हमारा। बात क्लियर है? ये हमारा ऑर्डर किसका हो जाएगा, Stability of Carbanion का हो जाएगा। इसी तरह मैं एक एग्जांपल और लेता हूं, जैसे हमने ऊपर लिया था C S three C H two minus, C D three C H two minus और C T three C H two minus. बात क्लियर है? तो हमने पता है हमें कि सी एच थ्री क्या करता है, प्लस आई इफेक्ट लगाता है, C D three plus I effect लगाता है, C T three plus I effect लगाता है। बट सी टी थ्री का प्लस आई इफेक्ट ज्यादा होता है, सी डी थ्री का थोड़ा कम होता है और सी एच थ्री का और भी कम होता है प्लस आई इफेक्ट। और जिसका प्लस आई इफेक्ट कम होगा वही नेगेटिव चार्ज को बढ़ाएगा। बात क्लियर है? That means क्या मतलब हुआ इसका, मेरा फर्स्ट वाला सबसे ज्यादा स्टेबल होगा, फिर सेकंड होगा और फिर थर्ड होगा। बात क्लियर है? समझ में आया ये एग्जांपल कैसे किया इसको हमने? अब अगर मैं इसको कंपेयर करता हूं, पूरे को एक समराइज करता हूं, that means हमारे हमने इंटरमीडिएट दो तरह के पढ़े, एक Carbocation और एक कार्बोएनाइन, दो तरह के इंटरमीडिएट पढ़े। अगर Carbocation की मैं बात करूं तो किसी कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज था, that means एक इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था वो मेरा, बिल्कुल इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट था। तो उस इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट की स्टेबिलिटी कब बढ़ेगी, जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करने वाले ग्रुप लगे हुए होंगे, that means electron releasing group लगे हुए होंगे, तो इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप उस कार्बन की स्टेबिलिटी को बढ़ा देंगे। बात क्लियर है? Carbocation में मैं बात कर रहा हूं, कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, और उसकी स्टेबिलिटी कब बढ़ेगी, जब इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगे हुए होंगे। और इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप कौन से होते हैं, plus I, plus H, plus R. अभी आपने प्लस एच और प्लस आर नहीं पढ़ा है, बट ये इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ही होते हैं। प्लस का मतलब releasing, that means stability of carbocation is directly proportional to plus I effect, plus H effect या प्लस आर इफेक्ट. और अगर इनवर्सली प्रोपोर्शनल की बात करूं तो किसके हो जाएंगे, माइनस आई के इनवर्सली, माइनस एच के इनवर्सली प्रोपोर्शनल और माइनस आर के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। क्या, Carbocation की स्टेबिलिटी। बात समझ में आई आपको यहां तक? और इसी तरह अगर मैं कार्ब एनायन के अंदर बात करता हूं तो कार्ब एनायन के ऊपर आर के ऊपर क्या है? नेगेटिव चार्ज है। क्यों? क्योंकि वो क्या है? इलेक्ट्रॉनिकली रिच स्पीशीज है। That means उसके पास इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, और इलेक्ट्रॉन ज्यादा होंगे तो उसकी स्टेबिलिटी को कौन बढ़ाएगा? जो इलेक्ट्रॉन को खींच रहा होगा। और इलेक्ट्रॉन को कौन खींचते हैं? Electron withdrawing group. Electron withdrawing group increases the stability. That means अगर Carbanion की स्टेबिलिटी की बात करूं मैं तो Carbanion की स्टेबिलिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी किसके? माइनस आई इफेक्ट के, माइनस एच इफेक्ट के और माइनस आर इफेक्ट के क्या होगी? डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी। बट इनवर्सली प्रोपोर्शनल किसके हो जाएगी? प्लस आई इफेक्ट के, प्लस एच इफेक्ट के और प्लस आर इफेक्ट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी। बात क्लियर है, समझ में आया? तो Carbocation की स्टेबिलिटी हमने कैसे निकाली है? अगर पॉजिटिव चार्ज है तो डोनेट करने वाले चाहिए group, that means plus I के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। और अगर Carbanion की स्टेबिलिटी निकालनी है तो हमें क्या करना पड़ेगा? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप चाहिए, that means minus आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। बात क्लियर है? तो ये सब था एक Inductive Effect के बारे में। I hope आपको समझ में आया होगा। Thank you.